preposition अगर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे है। पहला क्वेश्चन है ही वाज एंग्री खाली स्थान मी। यहाँ हम लोग हमेशा एट भरेंगे। एट इसलिए कि जब कभी भी एंग्री हो, लाफिंग हो, इसके साथ ना जो preposition आता है वो हमेशा एट आता है। तो पहला का आंसर हो गया एट। दूसरा, सत्यम ट्रेवल्ड खाली स्थान ट्रेन। ऑप्शन है बाय, टू, फ्रॉम। किसी के द्वारा ट्रेवल कर रहे हैं, जिस कार से ट्रेवल कर रहे हैं, ट्रेन से ट्रेवल कर रहे हैं, कोई चीज़ से ट्रेवल कर रहे हैं, तो उसके पहले हमेशा preposition बाय का यूज करते हैं। यानी ट्रेन के पहले बाय ट्रेन, फ्रॉम वगैरह कुछ नहीं होगा, बाय ट्रेन। अगला क्वेश्चन है सी जम्प्ड खाली स्थान वेल। यहाँ इन ऑप्शन है इनटू फ्रॉम। जब कभी बाहर से अंदर आना हो, कोई एक सीमा रेखा में बाहर से अंदर आना हो, तो हमेशा इनटू का यूज करते हैं, हमेशा इनटू का यूज करना है। सी जम्प्ड इनटू वेल। हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है your teacher is not satisfied खाली स्थान योर स्टडी। ऑप्शन है बाय विथ टू। ऑप्शन है बाय विथ टू। सेटिस्फाइड के बाद हमेशा विथ होता है, सेटिस्फाइड विथ, ये तो कंफर्म है, इसको एकदम रट्टा मार लीजिए चाहे जैसे मारिए, लेकिन सेटिस्फाइड के बाद preposition जो हम लोग यूज करेंगे वो विथ होगा। यानी कि your teacher is not satisfied with your study, यानी सेटिस्फाइड के बाद हम लोग विथ का यूज करेंगे। Next question, he should take care खाली स्थान हेल्थ। ऑप्शन है ऑफ एट बॉय। जब भी हमको टेक केयर करने की बात होगी, देखभाल करने की बात होगी, तो हमेशा उसके बाद ऑफ का यूज करते हैं। Take care of your health या ऑफ हेल्थ, इसका आंसर होगा ऑफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है ही वाज स्टेइंग खाली स्थान पथलगड्डा अ बिग विलेज खाली स्थान झारखंड। याद रहे जब भी छोटे-छोटे स्थानों की और एक बड़े-बड़े स्थान की बात हो, कभी छोटे स्थान और बड़े स्थान, तो हमेशा याद रहे कि छोटे स्थानों के पहले एट का यूज करते हैं और बड़े-बड़े स्थानों, बड़े-बड़े शहरों के पीछे हम लोग इन preposition का यूज करते हैं। मतलब अगर छोटे स्थान हो, गांव हो, कस्बा हो, कुछ भी हो, तो उसके पहले हम लोग एट का यूज करेंगे। वही बड़े शहर देश के नाम हो तो उसके पहले हम इन का यूज करते हैं। मतलब बोल रहा है कि he was staying Pathalgadda a big भी सॉरी अ बिग विलेज खालिस्तान झारखंड। तो झारखंड का एक कोई गांव है, भाई झारखंड के मुकाबले ही तो पथलगड्डा छोटा है, कहीं ना कहीं एक विलेज है, तो विलेज के पहले हम लोग किसका यूज करेंगे, एट का। यहाँ यूज करेंगे एट का, और जबकि झारखंड एक राज्य है, इसके पीछे हम लोग इन का यूज करेंगे, ये बड़ा है उससे, तो हम लोग यहाँ इन का यूज करेंगे। He was staying at Pathalgadda a big village in Jharkhand. इस तरह से preposition के कुछ शब्द, कुछ सेंटेंस हमने देखा। आगे अगले वीडियो में और भी सेंटेंसेस की जाएगी।